हां एक बहुत बड़ी information आपको मैं देने जा रहा हम आज कि अपन आप सबको बता है कि पर रहे हैं और कोई हमें पास होगे। result आ घिया यह लिए सब जान zij होने के बाद में पास होंगे कितने ओर 실사 क्या हुए हमारा एंदर है पुरा process है । यहां कि अब टोषेट जिस्के रहें हैं और ऑर मैं चोटी बात फ्र बता दूं आपको कुछ को बिल्कुल फृपको नहीं करना है तो मेरी बात को ध्यान में चलते हुए रखना है किसी का भी कोस्त नहीं करना है मैं आपको बिल्कुल free of cost पढ़ाऊंगा बिल्कुल free of cost कोई no charge और अगर आपको कहीं पर भी रत्ती भर भी फरक मैं सूच हो जाए कि ये sir free का course रेक पेसे वाले course में फरक है मतलब आपने काफी ऐसा कुछ different मामूली सा भी लग जाए तो बता देना आपको मतलब कहते हैं न 21 मिलेगा बीस नहीं समझ मैं कि सवा मिलेगा हमेशा 100% गरवालों का पैसा नहीं लगना चाहिए online का और मज़ा क्या है फिर ठीक है आराम से बढ़ो free of cost शांदार यूनिक काम करेंगे आज कल छोटे-छोटी चेंदर बनेने की मुह ठाइक आ जाएंगे यह लो साब इतने वे course परशेज ना कोई course का परशेज करने की जरूत नहीं है एवण सब्सक्राइब करेंगे है उपन बहुतनीजांदार थयारी के साथ में काम करेंगे और पर चाहिए RAS करो Speed Об सब्सक्राइब सब्सक्राइब काईब करूए शांदार वोब बी पर ले एक दो दो क्लास बस ताकि साथ की साथ याद रेंदक हो तरुन च्लास जदा उत्ता ही जदा पैसे आईगा यह आप भी समझे दिल की बात यह लेकिन नहीं करना क्योंकि ज़्यादा क्लास करके बड़न आप पर बनेगा और एक दिन में क्लास आपके नहीं याद को मैं उठा के देखता हूं तो 390 और 400 नमर जो लेकिया है आउट और 600 में से उसी को कोलेज मिलिये वरना कोलेज नहीं मिलिये मतलब अगर आपको भी एश्टी से पास होना तो 400 से कम तो किसी भी हालत में नहीं आने चाहिए लड़कियों की कोई पांदस कम रहे जाते हैं उनको फिर भी थोड़ी बहुत चूट है तो अपना टारगेट वैसे 4.500 का है और मेरे नोट्स में से तो आपको 600 में साढ़े 500 बनेंगे 600 बनेंगे कोई दिक्केत वाली बात नेगर्टिव मार्किंग वेसे भी नहीं है लेकिन फिर भी अगर आप यह से परेट की जान कर लेना चाहते हो तो मैं यहीं कहूंगा कि 400 से नीचे अपन को नहीं आना किसी भी सूरत में इसका मतलब यहीं है हमेशा आब ध्यान रखो अभी रेट का रिजल आए लेवल फर्स्ट का अभी जस्ट दो दिन पहले ही रिजलिट रेट रिडिवल सीकंड का रिजल्ट रिघर रेजल्स का रिख्ट मिए उसकी कटॉप क्या रही है उसका कि एक्जान बात कराओं में, 100% के पीछे नहीं भागना है, जिन्दगी में एक असूल बना लो, एक असूल बना लो कि अगर आपको सेलेक्शन लेना है गोवर्मेंट जोब में, तो एक चीज़ का ध्यान लेकना, पढ़ने से ज्यादा जरूरी क्या है, क्या छोड़ना है, ये जिस दिन बारी बुक्स लाला के भंडार बढ़ देंगे, लाइब्रेरी बना देंगे अपने रूम को, ठीक है, नजाने कितनी बुक्स लियाएंगे, मैं बार बार एक ही कहूंगा, 100 बुक पढ़ने की बजाए, एक बुक को 100 बार पढ़ना जाए, ठीक है, ध्यान रखना, इसलिए जरूरी है, क्या छोड़ना है, और अगर मेरे नोट्स पढ़ लिए, प्रॉपर, जितना भी डेटा मैं आपको दे रहा हूं, 90% कोर्स कवर करेगी, 100% ही करेगी, आपका तो लेकिन मैं फुल लेवल का बता रहा हूं, 90% तो हूबहू क्योशन मिलेंगे, हूबहू, और बता पहला है, पहला कान है कि जितना करवाया जा रहा है, इसको पढ़ा जाए, इसकी एक एक टिप्स नब्स बिल्कुल पकड़ ली जाए, आरा हूं से सेलेक्शन हो जाएगा, समझने आगे, आरा हूं से हंसते खेलते, जो पूरे के पीछे भागते हैं ना, उन्हीं की हलत पास होगे, इतने माकस आगे तो, फिर कोलेज का फोर्मर होगे, कोलेज को उन्हीं लें, ठीक है, क्योंकि ये तो सिर्फ एक एक एंटरेंस एक्जाम है ना, उसकी बाद कोलेज अलोट होगी आपको, तो कोलेज अलोट हो गई, अब कोलेज में हर कोई चाहता है कि मेरी पसं पसंद्धा या फिर यह अब पसंद्धा घर चाहिए तो 400 प्लस नमर ले किया हो साड़े 400-400-420 ले किया हो तो जो कोलेज बरोगे अपने बिल्कुल आपके पास मिल जाए गर से जाओ बिल्कुल पढ़ गया जो बीस टीच से होगी पता भी नहीं चलेगा या फिर आपको बर वाता है मेरे साब से जब आप फोर्म बरोगे ना बीस टीच की वेकेंश जब आईगी उसमें बीस से एक के करीब तो आप लाइन वाइज बर देना सब्सक्राइल आपके पास वाली फिर पास पास वाली पनारा भी इस कोलेज बरनी है ठीक है वह बरने के बाद में लास अगर आपने अपनी पसंदिता करी हैं तो वोई मिलेगी अगर नमर अच्छे हैं तो ठीक है वरना ओल राजस्तान कर दोगे तो कहीन है करेंगी तो मिली जाए कम से कम यह तो है कि सब्सक्राइब नहीं होगे वहाँ पर आपकी या वह जो फोर्म बरेंगे तर एक बार और और एक सिस्टम और है अगर कहीं ज़्यादा एक दूर मिल जाती है तो अपन उस डिस्टिक में जाके एप्लिकेशन लगाके अपने जिले में होम या आसपास के जिले में भी अपन उसको ला सकते हैं यह सब रहा हूं और उसका सेंटर आगा जैसल मेर अब वह बहुत बाटर में जाके काफी डिस्टेंस पढ़ जाता है तो बलें आप मुझे बरतपूर ना दो बरतपूर के पास में दो साग जिया पूर ऐसा कुछ जिला दे दो तो वैसा भी हो जाता है अगर ओल्ड राजस्तान कर रहा है तो वरना अगर इस बीस कोलेज के लिए नंबर हों आज पास की तब तो आपको 400 नंबर लाने तब आगया सेलेक्शन अगर वहां पी नहीं बैटा तो पी ओल्ड आजस्तान में कहीं नहीं बैट जाएगा क्योंकि आपने बर रखा कि मुझे कोई बात नहीं पहला मेरा प्रफरेंस यह वरना मुझे ओल्ड आजस्तान में कहीं मिल जाएगी इसको हम डिप्लोमा इन इसको d l a डैणा डिप्लोमा इन अलिमेंटर इजुकेशन यह मिली आख साब दगरी सटिफिकेट ले की इसके बाद क्या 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 नों नोकरी नहीं लोगी जाब बस डिगरी मिल गई यह यह लो साब डिगरी अच्छे से लैमिनेशन करवा लिया जैसा कि आपकी आदत है और उसके बहुत इश्यांदार सुन्दर रख लिया अपने रखना भी चाहिए बिल्कुल डिगरी बड़ी मैनस से कमाई है ठीक अब क्या करें अब आएगी वेकेंसी गोवर्मेंट की वेकेंसी आएगी आइस पर उसमें साफ साफ लिखा आओ आगे बताता हूं यह आगे आई गोवर्मेंट की वेकेंसी उसमें लेवल फस्ट के अंदर आपने फॉर्म बढ़ा क्लास फस्ट लेगे फिप्टर के शांदार टीचर फॉर्म कर दिया फिल फॉर्म फिल कर दिया क्या फॉर्म बढ़ता ही एक नोक्री लग गई क्या अब क्या होगा एक्जाम ओगा एक्जाम ओगा ठीक है सबको बता तो छा फन्य वह प्ता्राहीं अब ईग्सायम होगा तो एक्जाम में क्या आएगा स्लबस यह अ स्लबस फा कि है यह भीके डिग्री के 4 शरे बढ़र अलग है वह पास होने के बाद मैं डएल की 300 नमर का paper है, कितना नमर का? 300 नमर का, राजस्तान जी के कितना है? दिरे से सुनो, 180 नमर, 180, बस selection तो यहीं हो गया, आगे तो देखो ही मत बले, 300 में से 180 इकतरपा राजस्तान है, 180 का, राजस्तान आर्ट एन कल्चर, राजस्तान हिस्ट्री, राजस्तान जोग्रोफी, राजस्तान पॉलिटी, राजस्तान की इकनोमी, जो अभी आप BSTC में पढ़ रहे हो, इसका मतलब क्या हुआ? आप सिर्फ BSTC वाला कोर्स नहीं पढ़ रहे हो, सिर्फ आप BAD वाला कोर्स नहीं पढ़ रहे हो, सिर्फ आप राजस्तान LDC का कोर्स ही नहीं पढ़ रहे हो, आप REIT LEVEL 1st का भी कोर्स पढ़ रहे हो, आप RS Prelims का भी कोर्स पढ़ रहे हो, RS Men's का भी कोर्स पढ़ रहे हो, इसलिए राजस्तान जी के पर मैंने जोर दिया है, ये 180 नमर अभी भी काम आएंगे, और REIT LEVEL जब नो 120 नमर का क्या मामला है, 120 का देखो, उसमें English, Hindi, SST, Science और Maths ये 5 सब्जेक्ट हो रहे हैं, जिसमें 55 marks के तो इन से क्योशन पूचेंगे, मैंस में पूचेंगे कुछ, कोई equation देख, 10 लेवल होगा है, 10 वी आठवी तक का लेवल बाद, 10 वी आठवी ठीक है, simple question होगे, बहुत होगे, बहुत ही, simple, 10 वी में बहुत simple, multiply है, फिर लसी माले, वो question, simple, science में normal question, biology से कुछ, जो देनिक जीओन में काम आता है, आप सोचेंगे, मामला क्या है, सीधा ये 50 लिख देते, सीधा 50 नहीं लिखा है, ये 555 तो आपके आएंगे, इन सब्जेक्ट से, प्रॉपर सब्जेक्ट से, English में grammar का टॉपिक आजा है, कुछ ना कुछ, और ये 5 है teaching aptitude के, इनी में शिक्षन विदिया, कि गनित पढ़ाओ होगे, विज्ञान कैसे पढ़ाओगे, SST कैसे पढ़ाओगे, हिंदी कैसे पढ़ाओ, English कैसे पढ़ाओगे, कि सबसे पहले हम जाएंगे, बहुत एजी है, बहुत एज़ी है, कैसे है, कि इसे मैस बढ़ा नहीं, तो मैस बिढ़ते ही एक शाद निकाल, 1.1, ऐसा नहीं, हम पहले उस बचिक को जाना चाहेंगे क्योंकि 5 जिए तक दिए पर पर चोटे बचे होता है भले हैं जाना चाहेंगे उसको प्लस-्माइनस करना रहा है कि गल्धन आरे कि या क्या क्रेंगे करेंगे लुक्र लगब की प्सक्रणाग के धाल शॉता है this is पूछा जाता है दस नमर का जाएं क्योंकि पांच उत्रा के टीचर को थोड़ा भूजा सभी का चाहिए फिर इस्कूल मेनेजमेंट और करेंट इस्कूल मेनेजमेंट के लग 25 च 30 क्योशन आते हैं आट 10 क्योशन करेंट के भी आता हैं तो current को बिल्कुल ignore मारतों बलें, current को प्रणोई मत बलें, current पे बिल्कुल focus ही मत रखो, current के क्योंकि फालतू में current पर पागल हो जाओगी फिर, ठीक है खूब दुकानी चल रही है तो आप कहीं दुकान में भंज आओ, है ना, तो करनट पर बिल्कुल में जुड़े रहते हैं तो वेसे आपके दो प्राइम निस्ट का कर रहे हैं या पर हमारे देश में क्या क्या हो रहा है तो वेसे दस में से 3-4 वेसे कर दोगे तो है वे समंधर लेकिन अंदाज हो जाएगा कि दस में से 2-3 तो कर लोगे जो ठीक है इसखुल मेंजब्ट है मतलब स्कुल मेंजब्ट का मतलब है कि कल को आप प्रिंसिपल बन गए या टीचर बन गए अगर आपको मेंजब्ट संबालना है तो क्या करेंगी वहां पर 20-25 तीसकों आते हैं बहुत एजी है ये तो छोटा से टॉपिक इसकूल मेंजब् कर ना है किस की कम है तो कैसे क्या करेंगे कोई बच् Rad schauen विस परिशान इसी कोई आइं सब्सक्राइन है तो हम क्या करेंगे एक्स و कंबालेंगे और फिर स्था सिक्सा मनोविज्यान ठीक है पेडागोजी वो 20 माक्स की हुआ है तो बीस और चालीश साट और सतर तहीं हो गया सतर और पचास और एक्सोसी यह हो गये पचास एक्सोसी कितने हो गये टू थर्टी टू थर्टी और सेवंटी तीन 300 थो चोटल मवा पर ए वन थर्ड की इसमें नेगाटिव मार्किंग है नेगाटिव मार्किंग कितने रहे एक बटा तीन कि अब बताओ मुश्किल लगा गया है कुछ भी मुश्किल नहीं है 300 मार्क्स का पर पर तीन सो नम्मर्पर ओंगा ठीक है 1890 कि राजस्तान जी कि कि एक सोची का राजस्तान जी के मतलब अगर आप परसंटेज निकालेंगे इसका 180 300 सोरी क्या लिख दिया मैंने तो देख को मेरी बास सुनो हां 300 में से यह दो जिरुवे से हैं सोच अकट गया तो मतलब यह 60% राजस्तान जी के 60% राजस्तान जी के कटोप कितने पर रहती है कटोप रही थी अभी 300 में से 200 पर मतलब मेरे साथ से 65% कटोप रही है 55% कटोप रही है पूरी 60% तो अकेल राजस्तान पर है अभी जो सेलेक्शन वान ने रिडिट लेवल फरस्ट वाले बच्चूं का उनके 200 नूमर पे सेलेक्शन है 200 पे 205 हेस्टी एस्टी ऐस्टी के त गोट के पी जाओ मैं कहह रहा हूं reasoning नहीं है इसके इंदर ना reasoning है ना मैत है कोई 2-5 नमर की मैत है वो ऐसे simple वाली किश्ण आईगी इसलिए लेकिन अभी उपन को पढ़ना पड़ेगी reasoning किसके लिए BSTC खुद को अपास करने के लिए ठीक है बाकी बात है लगे तो यह है system ताकि आपको आगे का भी पता रहे है इसलिए मैं कहता हूँ बहुश्य को ध्यान में रखते हैं पड़ाई करनी है तो मैं अपना focus राजस्तान जीके को मजबूत करना है साथ में B plan extra भी लेते हुँ चलना है जिसमें reasoning की त्यारी अच्छी करनी है और आपके हिंदी-English पेची हो जानी चाहिए हिंदी-English सब में बहुत मजबूत करनी है आपको वो भी करनी है और हिंदी-English reasoning और math यह थोड़ी बहुत ध्यान में रखना है बागी राजस्तान जी के घृट के पीना है ठीक है राजस्तान कोई सी वेकेंज और फाइट करना है तो इसलिए आज का मैंने सेशन रगा है आई ओफ सारे डाउट क्लिर हो गया होंगे क्योंकि बहुत सारे स्ट्रेंट्स के डाउट था कि रीट मामला है क्या रीट का जंजट क्या है तो मैंने लाइन टू लाइन स्टेब सिखा दिया आप चाओ तो कहीं पेज में लिख लिया करो था कि अंडर्स्टेंडिंग रहो अंडर्स्टेंडिंग आपके यह बात ठीक है और कोई भी कैसा अब एक डाउटर जाए तो कॉमेंट कर देना सलूशन आपको मिल जाए ठीक है